Hey friends, welcome back to my channel. अगर आपको हमारी स्टोरीज पसंद आ रही हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें। तो चलते हैं आज की मूवी की एक्सप्लेनेशन की तरफ। मूवी की शुरुआत Malicia नामी लड़की से होती है जो बंसी रैबिट की कहानी सुना रही थी। बंसी एक ऐसा रैबिट था जिसे एक सांप ने रास्ते से भटकाने की कोशिश की थी, लेकिन आखिर में उसके दोस्तों ने उसे बचा लिया। तभी Malicia उस किताब को बंद करते हुए असल कहानी की तरफ आती है, जो और किसी की नहीं बल्कि हमारी मूवी की मेन कैरेक्टर Maurice कैट की थी। अब हम देखते हैं कि कैसे Maurice कुछ गांव वालों से बात कर रहा था जो उसे उनके गांव से चूहों को भगाने के लिए कह रहे थे। तभी Maurice उन्हें बताता है कि ये काम सिर्फ एक ही इंसान कर सकता है। इसी के साथ वो अपने पीछे की तरफ इशारा करता है जहाँ कीथ खड़ा था अपने पाइप के साथ। वो पाइप बजाते हुए सबके सामने से गुजरने लगता है और गांव के सारे चूहे उसके पीछे चलना शुरू हो जाते हैं। कीथ उन्हें एक दरिया के पास लाता है जहां सारे चूहे दरिया में छलांग लगा देते हैं। ये देखते हुए गांव वाले Maurice को बहुत सारे पैसे भी देते हैं। फिर हम देखते हैं कि कैसे सारे चूहे दरिया के दूसरे तरफ से बाहर आ रहे थे। कीथ उनकी तरफ भागते हुए आता है और उनसे बातें करने लगता है। इसे समझ आता है कि ये सब मिले हुए थे, क्योंकि थोड़ी देर बाद वहाँ Maurice भी आ जाता है। एक चूहा Maurice को कहता है कि कैसे वो जो कर रहे हैं बहुत गलत है और उन्हें ऐसे किसी को धोखा नहीं देना चाहिए। चूहे कीथ से मिस्टर बंजी की बुक मांगते हुए कहते हैं कि उन्हें उसका आइलैंड ढूंढना चाहिए जहां सारे जानवर मिलजुल कर रहते हैं। असल में बंजी की बहुत सी कहानियां मशहूर हैं, जिसमें से एक ये भी है कि उसने अपने दोस्तों के साथ एक आइलैंड ढूंढा था जिस पर सब खुशी से और मिलजुल कर रहते थे। Maurice इनकी बात को सुनते हुए इनसे झूठ बोल देता है कि उसने अपने दोस्तों से आइलैंड के बारे में बहुत सुना है, लेकिन इसके लिए इन्हें बोट्स की जरूरत होगी और बोट्स खरीदने के लिए इन्हें पैसों की जरूरत है, जिसका मतलब ये कि इन्हें काम करते रहना चाहिए। चूहे बहुत सोचने के बाद उसकी बात मान जाते हैं और ये सब अपनी अगली जर्नी की तरफ जाते हुए दिखाई देते हैं। सीन दोबारा Malicia की तरफ लाया जाता है जो कहती है कि इन बेचारे चूहों को क्या पता कि Maurice इन्हें धोखा दे रहा है और आगे तो इनके लिए एक बड़ी मुसीबत इंतजार कर रही है। Malicia की इसी बात के साथ हमें एक टाउन के मेयर को दिखाया जाता है जो दो चूहे पकड़ने वालों को पैसे दे रहा था क्योंकि वो उनके काम से बहुत खुश था। लेकिन फिर वो उन्हें कहता है कि टाउन में एक भी चूहा ना होने के बावजूद उनका खाना गायब हो रहा है, जिस वजह से वो लोग परेशान हैं। उसी वक्त वहाँ चूहे पकड़ने वालों का लीडर बॉस मैन आकर मेयर से पैसे लेता है और उससे कहता है कि कैसे ये काम इनका नहीं है। मेयर बॉस मैन से डरा हुआ नजर आता है। दूसरी तरफ हम अंडरग्राउंड टनल में Maurice के साथ ही चूहों को टाउन की तरफ बढ़ता देखते हैं, जो कि इनका अगला निशाना था। लेकिन चूहों के हेड इन्हें रोकते हुए कहता है कि यहाँ उसे बस एक बात परेशान कर रही है कि टनल में एक भी चूहा मौजूद नहीं है, जो कि सच में सावधान करने वाली बात थी।
लेकिन ये लोग फिर भी इस बात को इग्नोर करते हुए अपना काम शुरू कर देते हैं। Maurice कीथ के साथ टाउन के गेट से एंटर होता है, जहां सबसे पहले बात दोनों ये नोटिस करते हैं कि टाउन में बिल्कुल भी कोई मौजूद नहीं है। Maurice सूंघते हुए कीथ के साथ एक किचन में घुसता है, जहां इनकी मुलाकात Malicia से होती है। दोनों को हैरान ये बात करती है कि Malicia एक बिल्ली को बोलता हुआ देखकर भी बहुत नॉर्मल एक्ट कर रही थी। Malicia इन्हें समझाती है कि वो बहुत सारी बुक्स पढ़ती है, जिस वजह से उसे हर चीज पर भरोसा है, यहाँ तक कि उसे उनके चूहों के साथ काम करने के बारे में भी पता है, लेकिन वो ये बात किसी को नहीं बताएगी, जबकि वो मेयर की बेटी है। वो इन दोनों को अपने साथ टाउन के खाना गायब होने की मिस्ट्री सॉल्व करने के लिए ले जाती है। दूसरी तरफ हम बॉसमैन को अजीब तरीके से खाना खाते हुए देखते हैं। वो अपने साथियों को बुलाकर कहता है कि उसे टाउन में नए चूहों का एहसास हुआ है, इसलिए उन्हें वो फौरन चाहिए। सीन कट हो जाता है, जिसके बाद हम दोबारा चूहों को टनल में देखते हैं, जहां इन्हें एक रैट ट्रैप रखा हुआ मिलता है, लेकिन वो लोग क्योंकि ट्रैप को पहली बार देख रहे थे तो उसे पहचान नहीं पाते और इनका हेड उस ट्रैप में फंस जाता है। जब ये लोग पीछे मुड़ते हैं तो इन्हें और भी बहुत सारे ट्रैप पड़े हुए मिलते हैं। सीन कट हो जाता है, जिसके बाद हम कीथ, Maurice और Malicia को देखते हैं। Malicia दोनों को चूहे पकड़ने वालों की शॉप पर लाती है, जहां ये लोग अंदर चुपके से घुसकर छानबीन शुरू कर देते हैं। Malicia गलती से एक ट्रैप डोर को खोल देती है, जिसमें कीथ सीधा अंदर जाकर गिरता है। Maurice और Malicia भी उसके पीछे आ जाते हैं। उस ट्रैप डोर के अंदर इन्हें और बड़ी जगह मिलती है, जहां एक दरवाजे के अंदर एंटर होते ही इनके सामने बस खाना ही खाना नजर आता है। इसे एक बात ये तो समझ आ गई थी कि खाना गायब करने में बॉसमैन का हाथ था, लेकिन इसके पीछे क्या राज छुपा है इसका पता आगे चल जाएगा। कीथ अभी जगह को देख ही रहा था कि उसे अपने साथी चूहों की आवाज आती है। वो देखता है कि सारे मिलकर उस ट्रैप को लेकर आ रहे हैं जिसमें इनका हेड फंसा है। Malicia ट्रैप को खोलकर उसे आजाद कर देती है, लेकिन मुसीबतें इतनी आसानी से खत्म कहाँ होनी थी। दोनों चूहे पकड़ने वाले उसी वक्त उसी जगह पर एंटर होते साथ ही इन पर हमला कर देते हैं। Maurice तो भाग निकलता है, लेकिन बाकी सब पकड़े जाते हैं। इन सबको अलग अलग जगह कैद कर दिया जाता है, जहां थोड़ी देर बाद मौका देखकर Maurice पहुंच जाता है और चूहों को आजाद करवा देता है। इसके बाद ये लोग कीथ और Malicia की मदद करते हैं। यहाँ एक चूहा मिस्टर बंसी का जिक्र करता है तो Malicia उसे बताती है कि कैसे वो सब एक कहानी है। ऐसे Maurice का झूठ पकड़ा जाता है। Maurice सबको समझाने की कोशिश करता है कि कैसे वो इनका दिल तोड़ना नहीं चाहता था, सच बताकर, जबकि इस लालची बिल्ले का ध्यान असल में सिर्फ पैसे कमाने की तरफ था। सब Maurice की बात सुन लेते हैं, लेकिन एक फीमेल माउस जिसका दिल बहुत टूट गया था वहाँ से रोते हुए भाग जाती है, तो उसका साथी उसका पीछा करते हुए जाता है। बाकी चूहे से कीथ को पता चलता है कि कैसे उनका एक साथी अभी भी गायब है। ये सुनकर कीथ और Malicia चूहे पकड़ने वालों के पास आते हैं जो कि खाना खा रहा था। Malicia उन्हें जहर की बोतल दिखाते हुए ऐसा नाटक करती है जैसे कि उसने उनके खाने में उसे मिला दिया हो।
और ऐसे ये लोग उनसे आखिरी चूहे का पता लगा लेते हैं। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि फीमेल माउस रोते हुए टनल में आई थी, लेकिन वहाँ उसे अजीब महसूस होने लगता है, जैसे कि कोई उसके साथ हो। तभी बहुत सारे हाथ नजर आते हैं, उसे अपने साथ ले जाते हैं और ये नजारा उस फीमेल माउस का पीछा करने वाला साथी बस देखता रह जाता है। Malicia और कीथ को चूहे पकड़ने वाले से गायब चूहे का पता चल गया था, जिसे बाकी चूहे बचाने चले जाते हैं, लेकिन उनके जाने के बाद चूहे पकड़ने वाले उन्हें बताते हैं कि कैसे बॉसमैन कुछ बड़ा प्लान कर रहा है, लेकिन इसका राज जंगल में छुपा है। अब Malicia, जिसे एडवेंचर्स बहुत पसंद है, फौरन कीथ को खींचती हुई अपने साथ जंगल के अंदर चली जाती है, जबकि पीछे Maurice, जिसकी नीयत खराब हो चुकी थी, पैसों के साथ छुप के भाग जाता है। सारे चूहे अपने साथी को बचा लेते हैं, लेकिन इन्हें क्या पता कि इनकी फीमेल कंपेनियन भी अब गायब हो चुकी है। Malicia और कीथ को जंगल के बीचों बीच एक घर मिलता है, जिसमें एक लड़का रह रहा था जो कीथ की तरह पाइप की मदद से जानवरों को कंट्रोल कर रहा था। ये सीन यहाँ कट हो जाता है और हम फीमेल माउस का पीछा करने वाले चूहे को मेयर के ऑफिस में देखते हैं, जहाँ बॉसमैन मेयर की कुर्सी पर बैठा हुआ था। वो उससे कहने लगता है कि कैसे उसे भी उसके साथ मिलकर काम करना चाहिए, लेकिन वो चूहा बस अपने साथी के बारे में उससे पूछता रहता है। तो आखिर बॉसमैन अपने कोट में से फीमेल माउस को निकालता है, जो बिल्कुल ठीक थी, लेकिन वो अभी भी उसे जाने नहीं देता। अचानक बहुत सारे चूहे आकर बॉसमैन के कोट में घुसते चले जाते हैं और वो बड़ा होता रहता है। आखिर ये बॉसमैन है क्या चीज, ये जानने के लिए तो मैं भी बहुत बेताब हूँ। खैर, उसी वक्त Maurice जबरदस्ती एंट्री देते हुए अपने दोनों साथी चूहों को लेकर खिड़की से बाहर जंप लगा लेता है, जहां इन्हें इनके बाकी साथी चूहे भी मिल जाते हैं। हम Malicia और कीथ के पास दोबारा आते हैं, जो उस आदमी के सोने के बाद उसके घर में घुसे हैं उसका पाइप चुराने के लिए। अब आप लोगों ने पाइड पाइपर की कहानी तो सुनी ही होगी, अगर नहीं सुनी तो इसके बारे में मैं आपको मूवी के एंड में बताऊंगी। ये आदमी और कोई नहीं बल्कि असली पाइप्ड पाइपर ही था। कीथ उसका पाइप तो चुरा लेता है, लेकिन तभी पाइप्ड पाइपर की आंख खुल जाती है और वो कीथ को बेहोश कर देता है। थोड़ी देर बाद जब कीथ को होश आता है तो वो देखता है कि Malicia पाइप्ड पाइपर से लड़ने की कोशिश कर रही है, लेकिन तभी पाइप्ड पाइपर अपने पाइप को बजाना शुरू हो जाता है और कीथ Malicia के साथ उसके इशारों पर नाचना शुरू हो जाता है। पाइप्ड पाइपर दोनों को अवन की तरफ ले जाने लगता है, लेकिन तभी Malicia के बैग में मौजूद टॉय रैट इनकी मदद करते हुए पाइप्ड पाइपर का ध्यान भटका देता है। कीथ उसका पाइप ले आता है और ऐसे ये लोग पाइप्ड पाइपर से जान छुड़ाने के बाद दोबारा टाउन की तरफ भागते हुए आने लगते हैं। Maurice बाकी चूहों के साथ टाउन से भाग रहा था। इन्हें गेट पर ही बॉसमैन खड़ा मिलता है, जो एक अजीब सी पावर से चूहों को अपनी तरफ खींचने लगता है। ये लोग Maurice को फौरन जाकर हेल्प लेने के लिए कहते हैं। Maurice जंगल में भागते हुए जाता है, जहां आधे रास्ते में ही उसे कीथ Malicia के साथ मिल जाता है। तीनों फौरन बॉसमैन के पास आते हैं, जहां कीथ पाइप बजाकर।
उसे रोकने की कोशिश करता है, लेकिन उससे पाइप बजाया ही नहीं जाता। बॉसमैन Malicia को नुकसान पहुंचाते हुए बेहोश कर देता है, जिसके बाद वो एक एक करके चूहों को अपने अंदर खींचने लगता है। कीथ Malicia को होश में लाता है, जो उसे हौसला देते हुए पाइप बजाते रहने के लिए कहती है, जिस वजह से वो पूरे कॉन्फिडेंस के साथ दोबारा पाइप बजाना शुरू कर देता है, जो इस बार काम कर जाता है। एक एक करके सारे चूहे बॉसमैन के अंदर से निकलते हुए आजाद हो जाते हैं, जिसके बाद आखिर में हम कुछ चूहों को हाथ पकड़ा हुआ देखते हैं, जिनके बीच में एक नीली जादुई चीज दिल बनकर धड़क रही थी और वही इन्हें कंट्रोल भी कर रही थी। वो जादुई चीज इतनी ताकतवर थी कि वह वक्त को रोक देती है। Maurice के साथियों में से एक बहादुर चूहे पर उसके जादू का असर नहीं होता और वो उससे लड़ने की कोशिश करता है, लेकिन जादुई ताकत उसे मार डालती है। ये देखकर Maurice गुस्से में आ जाता है और स्पेल से आजाद होते हुए उस पर हमला कर देता है। ऐसे वो उस जादुई चीज को तो खत्म करने में कामयाब हो जाता है, लेकिन खुद अपनी जिंदगी खो बैठता है। Maurice के पास ग्रिम रीपर आता है, जो उससे कहता है कि उसकी नौ जिंदगियों में से अब उसके पास सिर्फ पाँच बची हैं। Maurice उससे रिक्वेस्ट करता है कि वो उसकी दो जिंदगियां लेकर उसके चूहे दोस्त को जिंदा कर दे, जिसके लिए ग्रिम रीपर मान जाता है। ऐसे दोनों वापस जिंदा हो जाते हैं। सब खुशियां मनाने लगते हैं। Malicia कीथ को किसेस कर देती है और इसी के साथ वो इस कहानी की बुक को भी बंद करते हुए इस स्टोरी को भी एंड कर देती है। इसका मतलब ये कि Malicia ऐसी कहानी सुना रही थी जिसमें वो खुद भी थी। इसी के साथ मूवी की फाइनल हैप्पी एंडिंग हो जाती है। इस कहानी से हमें ये सबक मिलता है कि सच्ची दोस्ती जिंदगी में कहीं ना कहीं काम जरूर आती है। दिल में चाहे कितनी ही लालच क्यों ना हो, लेकिन अगर दोस्ती सच्ची हो तो उससे ज्यादा ताकतवर चीज और कोई नहीं। अब बात करते हैं पाइप्ड पाइपर की। तो इसकी कहानी ये है कि लोगों के मुताबिक एक विलेज में पाइप्ड पाइपर को बुलाया गया था, क्योंकि वो अपने पाइप की मदद से जानवरों को कंट्रोल करने के लिए मशहूर था, खासकर चूहों को। विलेज में चूहे ज्यादा होने की वजह से लोगों ने उसकी मदद मांगी थी और पाइप्ड पाइपर ने सारे चूहों को भगा दिया था, लेकिन गांव वालों ने उसे उसके पैसे देने से इनकार कर दिया। पाइप पाइपर गुस्से में आ गया और उसने गांव के 130 बच्चों को अपने पाइप की धुन की मदद से वश में कर लिया। वो उन्हें अपने पीछे भी ले गया और हमेशा के लिए उनके साथ गायब हो गया। ये कहानी सच है या झूठ, इसका किसी को नहीं पता, लेकिन दिल दहलाने वाली जरूर है। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching.